दोस्तों, कई बार ऐसा होता होगा कि आप किसी को इंश्योरेंस पॉलिसी बताने के लिए जाते होंगे और वो सामने वाला व्यक्ति आपसे कहता होगा कि मेरे पास तो यार बहुत सारा पैसा है, मुझे इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं चाहिए। या हो सकता है कोई व्यक्ति आपसे कहता हो कि मेरे पास तो बहुत सारी इंश्योरेंस पॉलिसी है, मेरे पास तो पहले से ही जीवन बीमा मैंने लेके रखा हुआ है, मुझे नहीं चाहिए इंश्योरेंस पॉलिसी। तो दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति आपको इस तरह का ऑब्जेक्शन दे तो आपको उस व्यक्ति को क्या जवाब देना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों, मैं आपको इस ऑब्जेक्शन का जवाब दूं इससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें जिससे कि आपको आने वाली हमारी सभी नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई व्यक्ति कहता है कि मेरे पास तो बहुत सारा पैसा है, मुझे इंश्योरेंस पॉलिसी की कोई आवश्यकता नहीं है, मुझे नहीं चाहिए इंश्योरेंस पॉलिसी। और यदि आपको कोई व्यक्ति कहता है कि मेरे पास तो बहुत सारी इंश्योरेंस पॉलिसी है, मुझे इंश्योरेंस पॉलिसी की अब आवश्यकता नहीं है, मैंने पहले से ही बहुत सारी इंश्योरेंस पॉलिसी लेके रखी हुई है। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई व्यक्ति इस तरह से कहता है तो आपको उस व्यक्ति से कहना है कि भैया मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ और मैं भी मानता हूं कि आपके पास बहुत सारा पैसा है, आपको इंश्योरेंस की कोई आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति कहता है कि मेरे पास बहुत सारी इंश्योरेंस पॉलिसी है तो भी आपको उस व्यक्ति को कहना है भैया मैं मानता हूं आपकी बात कि आपके पास बहुत सारी इंश्योरेंस पॉलिसी होगी, मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ, लेकिन भैया मैं आपको बताना चाहूँगा पांच ऐसे महत्वपूर्ण कारण के बारे में जिसमें से यदि कोई भी एक कारण आपके पास हो तो आप इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। चाहे आपने इंश्योरेंस पॉलिसी ली हुई हो तो भी आपको ले लेना चाहिए और यदि नहीं ली है तो, तो आपको लेना ही लेना है। और भैया मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इन पांचों कारणों को जानने और समझने के बाद आप अपने आप को इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से नहीं रोक पाएंगे। तो आइए भैया जानते हैं पांच उन महत्वपूर्ण कारणों के बारे में जिनमें से यदि आपके लिए कुछ एक भी महत्वपूर्ण निकलता है तो आपको इंश्योरेंस पॉलिसी ले ही लेना चाहिए। तो भैया पहले नंबर का जो कारण है वो ये है कि आपको जो लगातार इनकम मिलती है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको सुरक्षित करने के लिए आपको एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले लेना चाहिए। यानी भैया आप हर महीने जो भी इनकम कमाते हैं, आप हो तो ये इनकम कमा रहे हो, लेकिन भैया यदि आपको कुछ हो जाता है, आप इनकम कमाने लायक नहीं रहते हैं, यानी भैया भगवान ना करे कभी आपके साथ ऐसी कंडीशन हो जाती है, आप अपंग हो जाते हैं, आप काम नहीं कर पाते हैं और आपकी इनकम बंद हो जाती है, तो यदि आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेके रखते हैं तो आपकी जो लगातार इनकम आती थी ये इनकम कंटिन्यू आती रहेगी, आपको व आपकी फैमिली को ये पैसा मिलता रहेगा। या आपकी डेथ हो जाती है तो उस कंडीशन में जो आपकी ये इनकम आती है हर महीने ये बंद हो जाएगी। और यदि आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेके रखते हैं तो दोनों ही कंडीशन में आपकी जो इनकम है लगातार आती रहेगी। तो आपकी जो इनकम है ये लगातार आपको हर कंडीशन में मिलते रहे, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, इसको सुरक्षित करने के लिए आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। इसके अलावा भैया जो दूसरे नंबर का कारण है वो ये है कि भैया आज से कुछ सालों बाद जब आप रिटायर हो जाओगे, आप बूढ़े हो जाओगे, यानी आज से कुछ साल बाद जब आपकी उम्र 50-60 साल की होगी तो हो सकता है आपका शरीर इतना साथ ना दे, आप आज की जितनी मेहनत ना कर पाओ, लेकिन भैया खर्चे तो लगेंगे आपको। और हो सकता है उस समय जो आपको खर्चे लगे वो आज से ज़्यादा ही लगे, क्योंकि उस समय आपके जो मेडिकल के खर्चे हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके होंगे। तो भैया खर्चे तो होंगे आपके पास, लेकिन आपके पास जो इनकम होगी वो बहुत कम होगी, या यूँ कहें कि बिल्कुल भी नहीं होगी। तो भैया रिटायरमेंट में भी आपको कंटिन्यू इनकम आते रहे, लगातार इनकम आते रहे, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए भी आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। तो आइए भैया आप जानते हैं तीसरे नंबर के कारण को। तो भैया जो थर्ड नंबर का कारण है वो ये है कि आपके जो बच्चे हैं इनके एजुकेशन व इनकी मैरिज को प्रोटेक्ट करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। और भैया जो चौथे नंबर का कारण है वो ये है कि भैया आपके पास जितनी भी ज़मीन जायदाद है, मान लो आज आपके पास दो करोड़, तीन करोड़, पाँच करोड़ रुपए की ज़मीन जायदाद है, आपके बच्चे जब बड़े होंगे तो इनका बंटवारा होगा। यानी यदि आपके पास पाँच करोड़ की ज़मीन जायदाद है तो यदि दो बच्चों के बीच में भी बांटना हो तो ढाई ढाई करोड़ के हिसाब से बढ़ जाएगी। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि जो आपकी मेहनत की कमाई है ये बटे ना आपके बच्चों में और बराबर पाँच पाँच करोड़ रुपए मिल जाए, तो देखा जाए तो आप अपनी ज़मीन जायदाद को प्रोटेक्ट करने के लिए एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। इसके अलावा भैया जो पांचवा कारण है एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेने का वो ये है कि हर महीने भैया आपके घर में कुछ ना कुछ खर्चे लगते हैं, खाने पीने के, घर के बिल भरने के, घूमने फिरने के, या कभी महीने दो महीने चार महीने में किसी की शादी आ जाती है तो उस शादी का खर्चा, यानी देखा जाए तो हर महीने बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये तो आपके घर खर्च में लगते ही लगते होंगे। तो भैया इन खर्चों को भी प्रोटेक्ट करने के लिए, इन्हें सुरक्षित करने के लिए आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। तो भैया अब आपके लिए इन पांचों में से क्या इंपॉर्टेंट है आप मुझे बताइए और उसे आज ही एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेके प्रोटेक्ट कीजिए। तो दोस्तों जब भी आप किसी को इस तरह से बताएंगे तो जाहिर सी बात है उसे कहीं ना कहीं कमी दिखेगी और वो कुछ ना कुछ प्रोटेक्ट करने के लिए आपसे बहुत ही आसानी से एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले लेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखा होगा। तो यदि वाकई आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दूसरे एजेंट दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें।